Welcome students. Topic का नाम VIBRATION OF AIR COLUMN IN A PIPE OPEN AT BOTH END. Page number है 143। यहां पर हम शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी पिछले केस में हमने क्या सीखा था भाई? पिछले वीडियो में आपने सीखा था कि जब पाइप, अ, वन एंड पे क्लोज था, वन एंड पे ओपन था, तो क्या किया जाए। अच्छा, इसमें क्या सीखने वाले हैं? इस वाले टॉपिक में आप और हम सीखने वाले हैं कि जब दोनों तरफ से पाइप ओपन हो तब हम कैसे, अ, डिफरेंट मोड्स की स्टडी करने वाले हैं। तो भाई हम क्या करेंगे, हम पहले लेंगे एक ओपन पाइप। ओपन पाइप में दोनों एंड ओपन रहने वाले हैं, दोनों एंड जब ओपन रहने वाले हैं और हम ट्यूनिंग फॉर्क से वाइब्रेशन प्रोड्यूस करने वाले हैं। तो देखो पिछले केस में यह हुआ करता था कि नोड हमेशा क्लोज्ड एंड पे फॉर्म होते थे और एंटीनोड हमेशा ओपन एंड पे फॉर्म होते थे। अब यहां पर देखो एक ऊपर वाला एंड अगर ओपन है और नीचे वाला एंड ओपन है तो एक ओपन एंड पे एक एंटीनोड बन सकता है, एक ओपन एंड पे एक एंटीनोड बन सकता है, तो स्ट्रक्चर इस तरह से बनता है। तो फंडामेंटल मॉड या फर्स्ट मॉड जो बनता है वो इस तरह से बनता है, फंडामेंटल मॉड और फर्स्ट मॉड वाइब्रेशन कुछ इस तरह से पाए जाते हैं, ठीक है। यहां से यहां तक ऐसा, यहां से यहां तक ऐसा, ये आया लैम्डा बाय फोर, ये आया आपके पास में लैम्डा बाय फोर। अब देखिए हमेशा कहता हूं इस केस में आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करके देखिएगा, एंटीनोड और नोड के नंबर्स पे ऑब्जर्व करके देखिएगा, है ना। तो नंबर ऐसा है कि ये ओपन एंड पे एंटीनोड फॉर्म हुए, वापस से एंटीनोड फॉर्म हुए, यहाँ पे नोड फॉर्म हुए। अच्छा, यहाँ टू एंटीनोड है और वन आपके पास में नोड है, तो नंबर ऑफ एंटीनोड ज्यादा है और नंबर ऑफ एंटीनोड ज्यादा है और नोड कम है। फंडामेंटल मॉड में लेंथ एल इक्वल टू क्या लिया जाएगा, लैम्डा बाय फोर प्लस कितना, लैम्डा बाय फोर। अच्छा, तो lambda by four, lambda by four कितना आ जाता है, lambda by two, lambda by four मतलब लैम्डा बाय टू आ जाता है। तो lambda equal to two L निकल कर आता है। तो बेसिक मॉड की फ्रीक्वेंसी या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का एक्सप्रेशन क्या आएगा, वो आएगा N upon V by lambda. So V by lambda मतलब कितना आ चुका है, वी बाय टू एल आ चुका है। तो एन इक्वल टू आ गया आपके पास में वी बाय टू एल, ठीक है, ऐसा लिखा जा सकता है। इसी फ्रीक्वेंसी को फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। कौन सी फ्रीक्वेंसी कहा जाता है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कहा जाता है। अच्छा, ये फंडामेंटल मॉड भी कहलाता है, कभी-कभी इसी से फर्स्ट मॉड भी लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है, फर्स्ट मॉड भी लिखा जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके सेकंड मॉड की। सेकंड मॉड में क्या होगा भाई, सेकंड मॉड में पाइप का लेंथ थोड़ी चेंज होगा, पाइप का लेंथ चेंज नहीं होगा, पाइप का लेंथ चेंज नहीं होगा। यहां पर पाइप जैसा पहले था वैसा अभी भी पाइप होगा, अंतर बस इतना सा आ जाएगा, ये एक ऐसा, ये एक ऐसा, कुछ स्ट्रक्चर यहां से यहां तक वाइब्रेशन प्रोड्यूस करने पर ये कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर फॉर्म होगा, ठीक है बच्चों, ये ऐसा फॉर्म होगा। अब इस केस में क्या हुआ, यहाँ देखो एंटी नोड, यहाँ देखो नोड, यहाँ पर एंटी नोड, यहाँ पर नोड और यहाँ पर देखो एंटी नोड। तो एंटी नोड 1 2 3 और नोड 2, तो 3 एंटी नोड और 2 नोड, यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है। तो यहाँ से यहाँ फर्स्ट मॉड है, कौन सा मॉड है, फर्स्ट मॉड है, नहीं सर, सेकंड मॉड है, सेकंड मॉड, सेकंड मॉड जिसे हम फर्स्ट ओवरटोन मॉड भी कह सकते हैं, वो मॉड जिसमें फर्स्ट ओवरटोन की हम बात करेंगे। फर्स्ट ओवरटोन की बात करेंगे मतलब next frequency then fundamental frequency then N, N मतलब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी से हम बात कर रहे हैं। भाई ये लैम्डा वन बाय आपके पास में 4 आ चुका है, यहाँ से यहाँ तक नोड से नोड के बीच का distance lambda one by two कर दो और यहाँ से यहाँ तक का कर दो लैम्डा वन बाय टू कर दो, 4 आएगा, 4 है ना। अब लैम्डा वन वन बाय फोर आया, टोटल लेंथ कैसे निकालोगे? टोटल लेंथ निकालने वाले हो, एल इक्वल टू कितना आया, lambda one by four plus कितना lambda one by two plus कितना लैम्डा वन बाय फोर। अच्छा टोटल सॉल्व करते हो तो एल इक्वल टू आपके पास में लैम्डा वन निकल कर आता है, ठीक है। तो अब हम फ्रीक्वेंसी की बात करें, एन वन, एन वन आएगा V upon lambda one, V upon lambda one, lambda one कितना है तो आपके पास में एल है। भाई मैं अपनी मर्जी से 2 का मल्टीप्लाई 2 का डिवाइड करता हूँ तो देखो क्या फर्क पड़ने वाला है, ये बन जाएगा टू एन। एन वन जिसे मैं कह रहा हूँ फर्स्ट ओवरटोन, क्योंकि ओवरटोन की डेफिनेशन क्या बता चुका हूँ, next frequency then the fundamental frequency. Fundamental frequency से अगली फ्रीक्वेंसी को हम फर्स्ट ओवरटोन कहते हैं। ये 2 टाइम्स ऑफ क्या है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। अच्छा मैं कई बार कह चुका हूँ कि ओवरटोन फ्रीक्वेंसी को एक्सप्रेस करते समय अगर वो integral multiple of fundamental frequency आता है तो उसे आप हार्मोनिक भी लिख सकते हैं, उसे आप हार्मोनिक भी लिख सकते हैं। और हार्मोनिक लिख सकते हैं मतलब आप लिख सकते हैं first overtone that is equal to कौन सा harmonic, second harmonic. First overtone that is equal to which harmonic, second harmonic. उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ में आई होगी। अब हम बात करते हैं सेकंड मॉड के प्लेस पे थर्ड मॉड की, और थर्ड मॉड को हम कहते हैं सेकंड ओवरटोन, सेकंड ओवरटोन वाला मॉड, थर्ड मॉड या mode of second overtone. Third mode में वापस क्या होगा, पाइप की लेंथ चेंज होगी क्या? पाइप की लेंथ चेंज नहीं होगी। चेंज होगा तो केवल एक चीज चेंज होगा, यहाँ पर जो पहले बन रहा था, यहाँ पर एक लूप ये बना, ये एक लूप बना, ये एक लूप बना, ये एक लूप बना, ये ऐसा बना, ये ऐसा बना, ये ऐसा बना और ये आपके पास में ऐसा बना। ठीक है स्टूडेंट, अब हुआ क्या समझना ध्यान, थोड़ा ध्यान से। ये एंटी नोड, ये नोड, ये एंटी नोड, ये नोड, ये आपके पास में एंटी नोड, ये आपके पास में नोड, ये आपके पास में एंटी नोड की हम बात करें तो यहाँ से यहाँ तक की हम बात करें तो क्या आ गया, कौन सा मॉड बोला मैंने, पहला मॉड हो गया, सेकंड मॉड हो गया, थर्ड मॉड हो गया। थर्ड मॉड जिसे आप क्या लिख रहे हैं, सेकंड ओवरटोन मॉड। कौन सा मॉड लिख रहे हैं बच्चों? सेकंड ओवरटोन मॉड लिख रहे हैं। ये आ चुका है आपके पास में लैम्डा, जीरो मॉड के लिए लैम्डा यूज किया, फर्स्ट मॉड, सेकंड मॉड के लिए लैम्डा वन, इसके लिए लैम्डा टू बाय फोर, यहां से यहां तक लैम्डा टू बाय टू, यहां से यहां तक लैम्डा टू बाय टू, यहां से यहां तक लैम्डा टू बाय फोर हम कह सकते हैं। तो भाई एल की वैल्यू क्या लिखी जाएगी? What will be right? L. So L को लिखा जाएगा लैम्डा टू बाय फोर, ठीक है, plus lambda two by two, lambda two by two plus कितना lambda two by two, lambda two by two, और लास्ट में कितना चेक करो, lambda two by four, lambda two by four, lambda two by four. तो होगा क्या, सब जगह से आप ये देख सकते हो lambda by four plus lambda by four, two lambda two by four, मतलब ये आ जाता है टोटल सॉल्व करने पे थ्री लैम्डा टू बाय टू आ जाता है आपके पास। तो एल, लैम्डा टू निकालोगे तो आएगा टू एल बाय थ्री, ठीक है। तो आप वापस से फ्रीक्वेंसी निकालोगे, ये आ चुका है आपके पास में N two equal to V upon lambda two, V upon lambda two कितना आपके पास में, तो टू एल बाय थ्री अवेलेबल है। Three times V upon two L आपके पास अवेलेबल है। तो हम कह सकते हैं एन टू इक्वल टू आ गया थ्री टाइम्स ऑफ एन। अच्छा, इसे क्या कहा जाएगा भाई, पिछला फर्स्ट ओवरटोन था तो फर्स्ट ओवरटोन का नेक्स्ट क्या हो गया, सेकंड ओवरटोन। तो सेकंड ओवरटोन किसके इक्वल आ रहा है, three times of fundamental frequency, three times of which frequency, fundamental frequency. तो देखिए मैं कई बार कह चुका हूं कि अगर overtone integral multiple of fundamental frequency होता है तो इसे हार्मोनिक्स लिखा जाता है। तो second overtone third harmonic, second overtone third harmonic. तो देखो सारे के सारे मॉड, तीनों के तीनों मॉड को कंपेयर करते हैं, पहला मॉड, दूसरा मॉड और तीसरा मॉड, पहला मॉड, दूसरा मॉड और तीसरा मॉड। फर्स्ट मॉड में फ्रीक्वेंसी की value V upon two L I, ठीक है। सेकंड मॉड में फ्रीक्वेंसी की value two times of V upon two L I. Third mode में फ्रीक्वेंसी की value three times of V upon two L I. मतलब मैं कह सकता हूं एन, इसे मैं कह सकता हूं टू एन, इसे मैं कह सकता हूं थ्री एन। रेशो निकालने चले जाओ तो क्या आ रहा है, one is to two is to three आ रहा है, one is to two is to three आ रहा है, one is to two is to three आ रहा है। फर्स्ट केस में क्या हुआ, टू एंटी नोड हुए, वन नोड हुआ। सेकंड केस में क्या हुआ, थ्री एंटी नोड हुए, टू नोड हुए। फोर केस में क्या हुआ, नेक्स्ट केस में क्या हुआ, फोर एंटी नोड हुए और थ्री नोड हुए। मतलब हमेशा एंटी नोड के नंबर्स बड़े हैं, नोड के नंबर्स छोटे हैं। अब देखो एक बात, इसमें अगर हम रेशो निकाल रहे हैं तो N is to N one is to N two, तो निकल रहा है one is to two is to three. मतलब क्या है भाई, टू भी आ रहा है मतलब इवन नंबर आ रहा है, थ्री आ रहा है तो ऑड नंबर आ रहा है। तो ये जो मॉड ऑफ फ्रीक्वेंसी, इसमें even and odd harmonics All are present. ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है बोर्ड के एग्जामिनेशन में कि ये बताइए, प्रूव करके बताइए, शो दैट कीजिए, ये बताइए कि जो pipe open at both end होता है उसमें दोनों टाइप की हार्मोनिक एग्जिस्ट करती है, दोनों टाइप की हार्मोनिक एग्जिस्ट करती है, ऐसा हमको बताना होता है। तो ये बताया जा सकता है यहां से। अच्छा, मैंने बोला आपको फर्स्ट ओवरटोन, <coughs> फर्स्ट ओवरटोन जब आया था आपके पास में टू एन आया था। सेकंड ओवरटोन क्या आया था चेक करना, सेकंड ओवरटोन आपके पास में आया था थ्री एन आया था। अच्छा, तो मैं कह सकता हूं पीटीएच ओवरटोन कितना आएगा, पीटीएच ओवरटोन या एंथ ओवरटोन कितना आएगा, तो ये आएगा आपके पास में P plus one multiply by N. कुछ ओवरटोन यहां से ऐसा निकाला जा सकता है। ये वो मॉड होता है जिसमें एंटीनोड हमेशा ज्यादा होते हैं, किसके कंपैरिजन में, नोड के कंपैरिजन में ज्यादा होते हैं। देखो यहां से एक क्वेश्चन और फ्रेम किया जा चुका है। क्वेश्चन ऐसा फ्रेम किया गया है कि भाई आपने ऐसा पाइप लिया है जिसके दोनों एंड ओपन है, जिसकी लेंथ शुरुआत में एल वन है। देखिए अब आपसे एक क्वेश्चन ऐसा कहा गया है कि आपको एक ऐसा पाइप गिवन है जिसकी लेंथ शुरुआत में एल वन है, जिसे मैं कह रहा हूं small L one plus two E, ठीक है। आपने इसमें फंडामेंटल मोड में फ्रीक्वेंसी निकाली, वो आपको मिल गई V upon two L one, ठीक है। अब आपने पाइप का लेंथ चेंज कर दिया, सौ सेंटीमीटर के पाइप से लेके आपने एक सौ पचास सेंटीमीटर का पाइप ले लिया जिसकी लेंथ एल टू है, दो एंड करेक्शन है तो टू ई अवेलेबल है। तब आपने उसका फंडामेंटल मोड निकाला, इसे आपने एन वन कहा, इसे आपने एन टू कहा, तो वो फंडामेंटल मोड आएगा V upon two L two, ठीक है। तो आपको एंड करेक्शन की वैल्यू निकाल के बतानी, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। भाई देखो यहां से एक बात साफ दिख रही है, two N one L one equal to V दिख रहा है, ठीक है। और यहां से भी आप चेक करो, two N two L two that is equal to आपको वी दिख रहा है। अच्छा, speed of sound constant, speed of sound fix value, वो चेंज नहीं होने वाली। तो हम क्या करने वाले हैं, हम लिखने वाले हैं कि भाई हम लिख सकते हैं v इक्वल टू कितना, N one L one that is equal to कितना, अच्छा v equal to two times of N one L one, N one L one two times of N two L two, ऐसा लिखा जा सकता है, ठीक है ना। तो अब हम ऐसा लिख पाएंगे, तो ऐसा लिखने से क्या होगा, देखो ध्यान से, टू से two cancel, N one L one equal to N two L two, L one कितना है आपके पास में, small L plus L one plus two E, N two L two कितना है, small L two plus two E, इसका फर्क क्या पड़ेगा, N one L one plus two N one E, ऐसा लिखा जा सकता है। एन टू एल टू प्लस कितना, टू एन टू ई, ऐसा, ऐसा लिखा जा सकता है। तो इसे लिख सकते हैं आप N one L one minus N two L two, Two N two E minus two N one E. अब यहां से क्या होगा, यहां से आप ई कॉमन निकाल लीजिए, two N two minus two N one लिख सकते हैं आप, तो N one L one minus कितना, एन टू एल टू। अब यहां क्या लिखा जा सकता है देखिएगा, आप लिख पाएंगे ई इक्वल टू, चेक करो ध्यान से, N one L one minus N two L two, N one L one minus N two L two, divide by two आ चुका है यहां पर टू, तो ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, N two minus N one, N two minus N one, ऐसा लिखा जा सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हम वैल्यूज को लिख सकते हैं। यहां पर एंड करेक्शन को शो ऐसा किया जा सकता है, we can show E equal to N one L one minus N two N two divide by, uh, two times of N two minus L one. अच्छा, यहां नोटिस कीजिएगा पिछले वाले केस में और इस वाले केस में डिफरेंस आ रहा है, यहां डिवाइड बाय टू फैक्टर आ रहा है। जब open at both end, open at both end, ठीक है, तो बोथ एंड पर जब ओपन है, ओपन एट वन एंड से इसके हाफ आंसर निकल कर आ रहा है। तो भाई आ, ये कह सकते हैं कि इनमें भी अगर रिलेशन निकालने की बात बोली जाए तो रिलेशन निकाल।
Purohit academy main branch, Prabhat Chowk, M J college road, Lokmanya हॉस्पिटलच्या बाजूला, jalgaon आणि पांडे क्लासेस जवळ, बंधन बँकेशेजारी, ट्रॅफिक गार्डनच्या समोर, jalgaon.